Namaskar Doston, मैं अजय स्वागत करता हूं आप सभी लोगों का Technical Shivanshu YouTube channel में। और दोस्तों आज का ये वीडियो Real Research application पर हमारा तीसरा वीडियो है, जिसमें मैं आप लोगों को बताऊंगा कि TNC coin balance को आप लोग इंडियन रुपीस में कैसे विड्रॉल ले सकते हो। इससे पहले Real Research application पर हमारे दो वीडियो आ चुके हैं, जिनमें मैंने आप लोगों को Real Research application, Hotbit और CoinDCX Go application पर पूरा एक्सप्लेनेशन दे दिया है। अगर आप लोगों ने ये दोनों वीडियोस नहीं देखे हैं तो मैं आप लोगों को हाईली रिकमेंड करूंगा कि आप लोग जो है इन दोनों वीडियोस को देख लीजिए, उसके बाद में ही ये आप लोगों को तीसरा पार्ट समझ में आने वाला है। और यहाँ पर आप लोग ये मेरा Payment Proof भी देख सकते हो, जो कि मैंने जो है रिसीव कर लिया है। और आज की इस वीडियो में मैं आप लोगों से पूरा वो प्रोसेस शेयर करने वाला हूँ जिसके जरिए मैंने इसे जो है Paytm payment bank में रिसीव कर लिया है। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं।
अभी विड्रॉल करने के लिए दोस्तों सबसे पहले आप लोगों को जो है आपके Real Research application को ओपन कर लेना है। Then यहाँ पे ऊपर आप लोगों को माई TNC पे क्लिक करना है और यहाँ पे अभी आप लोग देख सकते हो मेरे पास जो TNC है वो है यहाँ पर दो सौ इकसठ TNC, जिसे कि मुझे जो है यहाँ पे इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट करवाना है। अभी दोस्तों यहाँ पर ये जो दो सौ इकसठ TNC है मेरे केस के अंदर, आपके केस में ज़्यादा भी हो सकती हैं, तो उसे यहाँ पर जो है पहले आप लोगों को Hotbit एप्लीकेशन में लेना होगा। उसे लेने के लिए आप लोगों को यहाँ पे करना क्या है, देखिए दोस्तों यहाँ पर ये पूरा इंटरफेस देख के आप लोगों को लगेगा कि पता नहीं कहाँ पे किस मैट्रिक्स में हम लोग घुस चुके हैं, कैसा झंझट यहाँ पे, मतलब आप लोगों को ऐसा जाल सा लगेगा। पर आप लोगों को इन सब चीज़ों से कोई भी मतलब नहीं है। सीधा आप लोगों को जो है फंड पे क्लिक करना है। अभी जैसे ही आप लोग फंड पे क्लिक करोगे तो ऊपर आप लोगों को यहाँ पे डिपॉजिट पे क्लिक करना है। डिपॉजिट का मतलब यहाँ पर ये होने वाला है कि हमारे पास ये जो दो सौ इकसठ TNC है इसको हम जो है यहाँ पे Hotbit में डिपॉजिट कर रहे हैं। कहने का मतलब उस TNC को हम यहाँ पर जमा कर रहे हैं। तो उसके लिए यहाँ पर जो है इनका प्रोसेस ये होता है कि फर्स्ट ऑफ ऑल आप लोग इस पर जैसे ही क्लिक करोगे तो यहाँ पे सर्च बार में आप लोगों के पास में कौन सा कॉइन है वो आप लोगों को यहाँ पे सर्च करवाना होता है। तो फॉर एग्जांपल हमारे पास यहाँ पर जो है TNC है जो कि बहुत ज़्यादा कॉमन है आजकल। तो ये जो यहाँ पे आप लोगों के पास में सारी चीज़ें आ जाएंगी, कहने का मतलब क्यूआर कोड आ जाएगा, एक एड्रेस आ जाएगा और एक मेमो नंबर आ जाएगा। तो इन सब चीज़ों को आप लोगों को नोट कर लेना है। और बाद में यहाँ पर Real Research application में आप लोग जैसे ही सेंड पर क्लिक करोगे तो यहाँ पर वो सारी सेम चीज़ें आप लोगों से पूछेगा जो आप लोगों ने जो है Hotbit एप्लीकेशन में पहले से जनरेट कर ली है। कहने का मतलब ये जो क्यूआर कोड है ये आप लोगों का एड्रेस हो गया। कहने का मतलब ये जो आप लोगों को यहाँ पर Hotbit आयो दिख रहा है ये वाला एड्रेस ये हो गया। तो इसे आप लोगों को यहाँ से कॉपी कर लेना है, then यहाँ पे आकर इसे पेस्ट कर देना है।
उसके बाद में आप लोगों को कितना अपना TNC अमाउंट सेंड करना है Hotbit के अंदर वो आप लोगों को यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है। तो मुझे यहाँ पर पूरा दो सौ इकसठ TNC सेंड करना है, तो मैंने यहाँ पर जो है हंड्रेड परसेंट पे क्लिक करके पूरे TNC को चूज़ कर लिया है। उसके बाद में यहाँ पे आप लोगों को एक मेमो नंबर भी दिखाई दे रहा होगा Hotbit एप्लीकेशन में, जिसे आप लोगों को कॉपी कर लेना है। कॉपी करने के बाद में फाइनल आप लोगों को जो है यहाँ पे मेमो नंबर डाल देना है। Then उसके बाद में सेंड पर क्लिक कर देना है। आप लोगों को ये एक फाइनल वेरिफिकेशन के लिए बोलेगा तो आप लोगों को इसे कंफर्म करवा देना है। Then आप लोगों को ये यहाँ पर जो है पासकोड डालने के लिए बोलेगा, जो भी आप लोगों ने इस एप्लीकेशन को बनाते वक्त जनरेट करे थे वो यहाँ पे डाल देने होते हैं। अभी जैसे ही आप लोग पासकोड डाल देते हो, सबमिट पर आप लोगों को क्लिक करना है। विद इन फाइव मिनट्स आप लोगों का ये जो TNC बैलेंस होगा ये Hotbit एप्लीकेशन में ट्रांसफ़र हो जाएगा। जैसा कि आप लोग यहाँ पे अभी देख पा रहे होंगे, मेरे पास दो सौ इकसठ TNC था, उसमें से मुझे जो है टेन TNC चार्ज देना पड़ गया। बाद में मेरे यहाँ पर जो है दो सौ इक्यावन जो TNC थे वो यहाँ पर Hotbit एप्लीकेशन पे ट्रांसफ़र हो चुके होंगे और कुछ ही वक्त बाद में यहाँ पर आप लोगों को ये मेन पेज पर दिखाई दे जाएंगे।
A few moments later.
अभी चलिए दोस्तों, जो हमने Real Research एप्लीकेशन में हमारे TNC पड़े हुए थे उसे Hotbit एप्लीकेशन में सेंड कर दिए थे, तो क्या वो पैसा वहां पर आ चुका है या नहीं वो मैं आप लोगों को यहां पे दिखा देता हूं। तो जैसे ही आप लोग भी Real Research एप्लीकेशन से TNC सेंड करने के बाद में Hotbit एप्लीकेशन को ओपन करोगे और यहाँ पर नीचे जो है फंड पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर इनका ये जो रिफ्रेश सिस्टम है ये बहुत ज़्यादा ख़राब है। आप लोगों के पास में आपका पैसा आ चुका होगा, पर यहाँ पर इनके ये रिफ्रेश सिस्टम की वजह से आप लोगों को थोड़ा बहुत कन्फ्यूजन हो सकता है। आप लोग उलझन में पड़ सकते हो कि मेरा पैसा यहाँ से कहाँ चला गया। लेकिन दोस्तों आप लोगों को फिक्र करने की ज़रूरत नहीं है, आप लोगों का पैसा यहीं पर ही पड़ा हुआ है। बस आप लोगों को इसे जो है एक दो बार यहाँ पर ये जो नीचे ऑप्शंस हैं उन पर क्लिक करके वापस एक बार जो है फंड पे आप लोग क्लिक करोगे, आप लोगों को आपका पैसा यहाँ पे दिख जाएगा। यहाँ पे अभी आप लोग देख सकते हो मेरे पास चार सौ इक्यानवे TNC है, जिसका कीमत यहाँ पर ग्यारह डॉलर के समथिंग दिखाई दे रही है। अभी आप लोग कहोगे कि मैंने तो वहाँ से जो है दो सौ इक्यावन TNC सेंड करी थी, तो मेरे पास इतना सारा पैसा ये कैसे हो रहा है। तो मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, मेरा एक फ्रेंड है, उसने भी मुझे यहाँ पर जो है दो सौ चालीस TNC सेंड करी है। आप लोग यहाँ पर हिस्ट्री में ये चीज़ देख सकते हो। तो दो सौ इक्यावन TNC मेरा और दो सौ चालीस TNC मेरे फ्रेंड का। अगर आप लोग भी आपकी TNC इसको कन्वर्ट करवाना चाहते हो तो उसका प्रोसेस भी मैं आप लोगों को आगे वीडियो में बताने वाला हूं। आप लोग वीडियो के साथ में एंड तक बने रहें। तो यहाँ पर दोस्तों अभी आप लोगों ने देख लिया है कि हमारे पास जो है TNC पड़ा हुआ है। अभी इस TNC को हमें यहाँ पर जो है इथेरियम में कन्वर्ट करना पड़ेगा। इथेरियम भी यहाँ पर दोस्तों एक प्रकार से क्रिप्टो करेंसी ही है। अभी आप लोग इस TNC को इथेरियम में कैसे कन्वर्ट कर सकते हो उसके लिए यहाँ पे आप लोगों को जो है मार्केट ऑप्शन पे क्लिक करना है। मार्केट ऑप्शन पे आप लोग जैसे ही क्लिक करोगे तो ऊपर आप लोगों को जो है सर्च बार पे क्लिक करना है। सर्च बार पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोगों को सर्च कर लेना है TNC टू इथेरियम। अभी आप लोग जैसे ही सर्च करोगे तो हमें क्या करना है, हमें हमारे TNC को इथेरियम में कन्वर्ट करना है। तो वो एक प्रकार से सेल हो गया, तो हम जो है सेल पर क्लिक करेंगे। जैसे ही हम लोग सेल पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे अभी हमसे हमारा अमाउंट पूछेगा कि कितने परसेंट TNC को हम इथेरियम में कन्वर्ट करवाना चाहते हैं। तो हम जो है हंड्रेड परसेंट पे क्लिक करेंगे और ये प्राइस जो है पूरा खुद से ही ऑटोमेटिक ट्रेस कर लेगा। देन आप लोगों को सेल TNC पे क्लिक कर देना है। जैसे ही आप लोग सेल TNC पे क्लिक करोगे, कंफर्म करवाने के बाद में आप लोगों का ये जो ऑर्डर होगा वो सबमिट हो जाएगा और कुछ वक्त बाद में आप लोगों का ये जो TNC to Ethereum convert करने का प्रोसीजर है वो जो है एग्जीक्यूट हो जाएगा। और फंड्स पर आप लोग क्लिक करोगे तो आप लोगों को यहाँ पर इथेरियम में अभी ज़ीरो ज़ीरो दिख रहा है। जैसे ये थोड़े बहुत टाइम के बाद में प्रोसेस पूरा हो जाएगा तो आप लोगों को यहाँ पर ये दिखा देगा।
अभी दोस्तों यहाँ पर मेरा आप लोगों को एक पर्सनल सजेशन रहेगा कि आप लोग कोई सा भी कॉइन कन्वर्ट करते हो किसी अदर कॉइन में तो आप लोगों को जो है मैक्सिमम 15 से 30 मिनट का वेट करना है, क्योंकि यहाँ पर आप लोगों को उसका जब तक एक्चुअल प्राइस ना दिख जाए या एक्चुअल रेट ना दिख जाए तब तक प्लीज़ आप लोग जो है किसी अदर कॉइन में उस कॉइन को कन्वर्ट मत कीजिएगा जो कि आप लोग करना चाहते हो।
अभी इथेरियम हमारे पास यहाँ पे आ चुका है। अभी दोस्तों देखिए होता क्या है, आप लोग चाहो तो इथेरियम को भी जो है डायरेक्ट ये जो एप्लीकेशन है CoinDCX Go, इसके ज़रिए इंडियन रुपीस में कन्वर्ट करवा सकते हो, लेकिन उस पर आप लोगों को काफ़ी ज़्यादा चार्ज देना पड़ जाता है। इसलिए आप लोगों को जो है इथेरियम को पहले TRX में कन्वर्ट करवाना होगा। TRX भी दोस्तों एक प्रकार से क्रिप्टो करेंसी ही है जो कि आप लोगों को जो है Hotbit में ही कन्वर्ट करने को मिल जाएंगी। यहाँ पे आप लोग अगर मार्केट पे क्लिक करोगे तो आप लोगों को ऊपर अभी सर्च कर लेना है TRX टू इथेरियम। यहाँ पर दोस्तों अभी क्या होगा कि हमें जो है TRX बाय करने हैं। अभी TRX टू इथेरियम आप लोगों को यहाँ पर दिख जाएगा, उस पर आप लोग जैसे ही क्लिक करोगे तो आप लोगों को इस बार क्या करना है, TRX बाय करना है। क्योंकि हमारे पास इथेरियम कॉइन पड़ा हुआ है तो हमें TRX बाय करना है। तो हम जैसे ही बाय पे क्लिक करेंगे देन यहाँ पर प्राइस ये हमें फिर से मांगेगा, हम प्राइस पूरा जो है हंड्रेड परसेंट चूज़ कर लेंगे। देन यहाँ पर बाय TRX पे क्लिक करने के बाद में फिर से जो है कंफर्मेशन ये हमसे लेगा। जैसे हम इसे कंफर्म कर देंगे कुछ वक्त बाद में ये भी जो है प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगा। अगेन आप लोग फंड पे क्लिक करोगे तो आप लोगों को ये लास्ट में आप लोगों का TRX बैलेंस दिखा देगा। और अभी इस TRX बैलेंस को हम लोग जो है CoinDCX Go ये जो एप्लीकेशन है उसके ज़रिए इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट कर सकते हैं। क्योंकि दोस्तों फिलहाल अभी ये जो CoinDCX एप्लीकेशन है इसके ज़रिए हम लोग जो है बहुत ही आसान तरीके से हमारा ये जो बैलेंस है TRX वाला उसे इंडियन रुपीज़ में कन्वर्ट कर सकते हैं।
A few moments later.
दोस्तों यहाँ पर मुझे काफ़ी ज़्यादा वक्त लग गया है मेरा TRX balance actual rate में देखने के लिए। तो चलिए अभी मैं जो है आप लोगों को वापस से Hotbit एप्लीकेशन में मेरा बैलेंस दिखा देता हूँ, जो कि यहाँ पर आप लोगों को फंड पर देखने पर दिख जाएगा। उससे पहले यहाँ पे अभी आप लोग ये चीज़ देख भी पा रहे होंगे कि मेरे पास अभी यहाँ पर जो है एक सौ निन्यानवे पॉइंट सिक्सटी सेवन TRX पड़ा हुआ है, जिसका कि अमाउंट यहाँ पर ये ग्यारह डॉलर के समथिंग दिखा रहा है। तो चलिए हमें जो है इसका प्राइस एक्यूरेट वाला मिलता भी है या नहीं, वो चीज़ मैं आप लोगों को अभी दिखा दूंगा। तो सबसे पहले आप लोगों को यहाँ पर जो है अभी TRX पे ही क्लिक करना है। जैसे आप लोग TRX पे क्लिक करोगे then आप लोगों को Withdraw पे क्लिक करना है। Withdraw पे क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोग देख पा रहे होंगे मिनिमम जो विड्रॉल होता है वो यहाँ पे जो है सौ TRX का होता है। तो आप लोगों के पास में सौ TRX होना चाहिए। तो यहाँ पर अभी आप लोगों को जो है अमाउंट चूज कर लेना है हंड्रेड परसेंट। सौ TRX की मिनिमम विड्रॉल है, मेरे पास यहाँ पर एक सौ निन्यानवे है, तो यहाँ पर ये जो है पूरा सेलेक्ट हो जाएगा। उसके बाद में यहाँ पर अभी ये एड्रेस फिल करने के लिए बोलेगा, तो एड्रेस अभी आप लोगों को कहाँ पे मिलेगा वो मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो उसके लिए आप लोगों को जो है CoinDCX application को ओपन करना है। जैसे आप लोग इसे ओपन करोगे यहाँ पर आप लोगों को जो है TRX search करना है। TRX आप लोगों को नीचे बॉटम में देखने को मिल जाएगा, तो उस पर आप लोगों को क्लिक करना है और यहाँ पे भी आप लोगों को सेल के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप लोग सेल के बटन पे क्लिक करोगे तो यहाँ पर आप लोगों को डिपॉजिट TRX का एक बटन दिख जाएगा, तो उस पर आप लोगों को क्लिक करना है। अभी यहाँ पर मैं आप लोगों को एक बात बता दूं, पहले तो आप लोग ये आइकन का ध्यान रखिएगा कि आप लोग जो है TRX receive के लिए ही जो है लिंक बनाने जा रहे हैं, क्योंकि यहाँ पर गड़बड़ भी हो सकती है, तो आप लोग ये आइकन का ध्यान रखिएगा। उसके बाद में अभी यहाँ पे आप लोगों को जो है रिसीव TRX पे क्लिक करना है, क्योंकि यहाँ पर एक साइड हमें जो है विड्रॉल लगाना है और उस पैसे को विड्रॉल लगाने पर कहाँ रिसीव कर सकते हैं वो चीज़ का लिंक यहाँ से हम जनरेट करने वाले हैं। तो जैसे ही हम रिसीव TRX पे क्लिक करेंगे ये हमें जो है कंफर्मेशन देगा। I understood पे क्लिक करने के बाद में आप लोगों को यहाँ से इस लिंक को कॉपी कर लेना है। Then यहाँ पे आप लोगों को जो है वापस से अपने Hotbit एप्लीकेशन में आ जाना है और इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना है। जैसे आप लोग क्लिक करोगे यहाँ पर अगेन जो है आप लोगों को इस प्लस वाले आइकन पे क्लिक करना होगा और जो हमने लिंक कॉपी करा था उसे यहाँ पे पेस्ट कर देना होगा। यहाँ पर अभी जो है आप लोगों को कोई सा भी एक रैंडम मैसेज टाइप कर देना है, चाहो तो आप लोग इसे खाली भी छोड़ सकते हो। और उसके बाद में आप लोगों को यहाँ पे कंफर्मेशन पे क्लिक कर देना है। क्लिक करते ही ये आप लोगों को सक्सेस का मैसेज दिखा देगा। अभी यहाँ पर आप लोग देख सकते हो मेरे पास टोटल TRX जो है वो है one ninety nine point sixty seven और एक TRX का यहाँ पर ट्रांजैक्शन फीस लगने वाला है। उसके बाद में मुझे जो अमाउंट दिया जाएगा वो नीचे आप लोग देख सकते हो one ninety eight point sixty सेवन टी आर एक्स मुझे जो है यहाँ पर सबमिट पर क्लिक करने पर CoinDCX Go वाले एप्लीकेशन में क्रेडिट कर दिया जाएगा। अभी आप लोग जैसे ही सबमिट पर क्लिक करोगे, ये लोग एक ओटीपी आप लोगों को आपकी जीमेल आईडी पर भेजेंगे, दूसरी ओटीपी यहाँ पर जो है आपके मोबाइल नंबर पर आने वाली है। तो उन दोनों को आप लोग डालने के बाद में जैसे ही कंफर्म पर क्लिक करोगे, यहाँ पर आप लोगों को मैसेज दिखा दिया जाएगा कि आप लोगों का जो विड्रॉल है वो सक्सेसफुली हो चुका है।
A few moments later.
तो यहाँ पर दोस्तों कुछ देर इंतजार करने के बाद में CoinDCX Go ये जो एप्लीकेशन है उसके अंदर हमने जो Hotbit एप्लीकेशन में से विड्रॉल लगाया था वो यहाँ पर आ चुका है। तो चलिए मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ।
तो अभी हम जो है सेल पर क्लिक करेंगे। सेल पर क्लिक करने के बाद में यहाँ पर आप लोग देख सकते हो चार रुपये अभी करंट प्राइस चल रही है टी आर एक्स की। तो जैसे ही मैं यहाँ पर 198 पॉइंट मेरा ये जो पूरा बैलेंस है मैं वो डालूंगा तो आप लोग यहाँ पे भी देख सकते हो आठ सौ नौ रुपये मुझे यहाँ पर जो है ये प्राइस मिलने वाला है। तो चलिए मैं यहाँ पर जो है सेल टी आर एक्स पे क्लिक करता हूँ और यहाँ पर ये स्क्रॉल करते हुए जो है मेरा ये बेचने का प्रोसेस है वो सारा कुछ कंप्लीट हो जाएगा।
व्यू पोर्टफोलियो पे क्लिक करने के बाद में आप लोग जैसे ही अकाउंट पर क्लिक करोगे तो आप लोगों को यहाँ पे आप लोगों का बैलेंस दिखाई दे जाएगा। अभी इस पैसे को बैंक में लेने के लिए इस पर आप लोगों को क्लिक करना होगा। देन आप लोगों को नीचे जो है विड्रॉल फंड्स पे क्लिक करना है। विड्रॉल फंड्स पर आप लोग जैसे ही क्लिक करोगे आप लोगों की बैंक डिटेल जो भी आप लोगों ने यहाँ पर सेव कर रखी होगी वो आ जाएगी। उसके बाद में नीचे आप लोगों से ये अमाउंट पूछेगा तो आप लोगों को हंड्रेड परसेंट पे क्लिक कर देना है। देन आप लोग जैसे ही वेरीफाई पे क्लिक करोगे तो आप लोगों के रजिस्टर मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजी जाएगी, उसे आप लोगों को यहाँ पे एंटर कर देना है। ओटीपी को आप लोग जैसे ही वेरीफाई करवा देते हो कंफर्म विड्रॉल पे आप लोगों को क्लिक करना होगा। जैसे ही आप लोग ये क्लिक दे देते हो तो आप लोगों की रिक्वेस्ट जो है रिसीव हो जाएगी और कुछ देर बाद में आप लोगों का पैसा जो है क्रेडिट हो चुका होगा। आप लोग यहाँ पे मेरे पास ये मैसेज आ चुका है वो भी देख सकते हो।
चलिए मैं आप लोगों को एक बार मेरा Paytm एप्लीकेशन भी दिखा देता हूँ कि मुझे ये वाला पैसा मिला है या नहीं। तो यहाँ पर चलिए मैं जो है Paytm एप्लीकेशन मेरा मैंने ओपन कर लिया है और यहाँ पर जैसे ही मैं बैलेंस हिस्ट्री पे क्लिक करता हूँ और तो यहाँ पे आप लोग हाइप्टो की तरफ से आया हुआ मेरा बैलेंस देख सकते हो, जो कि मुझे तुरंत से ही सेटल हो चुका है।
तो बस दोस्तों सेम प्रोसीजर को फॉलो करके आप लोग भी आपके TNC कॉइन बैलेंस को इंडियन रुपीस में कन्वर्ट कर सकते हो। फिलहाल की इस वीडियो में दोस्तों इतना ही। उम्मीद करता हूं आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिए। धन्यवाद।